आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई। How glad I am see to you. आपका बहुत इंतज़ार किया। I waited long for you. और आपका सफ़र कैसा था? And how was your journey? Hello everyone, welcome back to my channel letusbeprofessional. मैं अभय प्रताप आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। डेली लाइफ में यूज़ होने वाले ऐसे कॉमन से वर्ड, कॉमन से सेंटेंस जो कि बहुत ज़्यादा बिना ग्रामर का यूज़ किए मैं आपके लिए लेके आता रहता हूं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और अपने अगर आपके कोई खुद के वर्ड, कोई सेंटेंस, कोई ट्रांसलेशन या English से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो उनको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो उससे रिलेटेड जो भी होगी मैं नेक्स्ट वीडियो में उसकी रिज़ल्ट, उसका रिस्पांस ज़रूर लेके आऊँगा। तो बढ़ते हैं अपने वीडियो में आगे की तरफ। बातचीत हो रही थी तो सफ़र बढ़िया बीता उनका। तो और आपका सफ़र कैसा था and how was your journey? तो रिस्पांस है, मैं आराम से आ गया, कोई दिक्कत नहीं हुई। I was comfortable, no problem. I was comfortable यानी मैं आराम से आया, कोई दिक्कत नहीं हुई, नो प्रॉब्लम, कोई समस्या नहीं हुई। नेक्स्ट है, मुझे गलत मत समझना। Don't get me wrong. अब ये समझने की क्या बात है भाई, गलत क्यों नहीं समझेंगे, लेकिन हमें तो जो मैं वही वर्ड यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे जो मुझे लगता है कि हम अपने घरों पे या अपने फ्रेंड्स से, अपने स्कूल में या अपने रिलेटिव से बातचीत करते हैं, मैं वही वर्ड यूज़ करता हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग जो वर्ड आप यूज़ करते हो अगर उसकी English आपको नहीं आती है तो कमेंट बॉक्स में वो सेंटेंस या वो वर्ड ज़रूर मेंशन कीजिएगा और मैं उसका नेक्स्ट वीडियो में ट्रांसलेशन ज़रूर लेके आऊँगा। तो गलत नहीं समझना है, इसका क्या मतलब है? दूध फट गया है, मिल्क हैज़ टर्न्ड सोर। दूध फट गया, आप लोग शायद इस चीज़ को समझते होंगे, दूध जो है ख़राब हो जाता है, चाय बनाने लायक नहीं रह जाती है। मिल्क हैज़ टर्न सोर, दूध जो है फट गया है, इसीलिए कह रहे थे कि मुझे गलत मत समझना। अच्छा, तो इसका क्या मतलब है दूध फट गया है तो? What does this mean, इसका क्या मतलब है? वो आप अपने अकॉर्डिंग इसको कैसे कहाँ पे यूज़ करना आप अपना यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे हिंदी और उसकी English ट्रांसलेशन दे दे रहा हूँ। नेक्स्ट है, तो मतलब क्या समझना है, आप खीर कैसे बनाऊँ? How to make rice pudding now. तो अब खीर कैसे बनाऊँ, दूध तो फट गया और आप कह रहे हो तो इसका मैं क्या करूँ। सो अब खीर कैसे बनाऊँ, how to make rice pudding now. अच्छा, जो गेस्ट आए हैं वो कुछ सजेशन भी देंगे। पैसे के पीछे मत भागो, don't run after money, don't run after money. अच्छा, इतने के साथ अभी नहीं, अभी और कुछ बताएंगे। पैसा आपके पीछे भागेगा, money will run after you, पैसा आपके पीछे भागेगा।
आइए आपको बाथरूम दिखा देता हूँ। अब जो गेस्ट आए भाई, आपकी भी आ, कुछ फॉर्मेलिटी बनती है, कुछ रूल होते हैं जिन्हें आप भी कहेंगे, तो आइए आपको वॉशरूम दिखा देता हूँ। Let me show you the bathroom. आइए मैं आपको बाथरूम दिखा देता हूँ। अच्छा, वो हो गया। उसके बाद क्या आपको कॉफ़ी पसंद है? अरे भाई पूछने में क्या जा रहा है, दूध तो वैसे ही जल गया है, ख़राब हो गया, फट गया है, लेकिन पूछिए, अपना फ़र्ज़ अदा कीजिए। क्या आपको कॉफ़ी पसंद है? Do you like coffee? हाँ, मुझे तो बहुत पसंद है। Yes I like very much, यानी मुझे बहुत पसंद है। वो कोई भी चीज़ हो सकती है, चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक। अच्छा, दूध तो फट ही गया है, बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब आ जाइए अगले टॉपिक पे। नाश्ते में आप क्या पसंद करेंगे? What would you like to have breakfast? नाश्ते में आप क्या पसंद करेंगे? What would you like to have breakfast? कुछ भी चलेगा, एनीथिंग will do, कुछ भी चलेगा, यानी कुछ भी बना दीजिए, खाएंगे ज़रूर। मैं अब और नहीं खा सकता। अरे इतना तो खा लिए, कितना खाएंगे। मैं अब और नहीं खा सकता। I can't eat more, मैं अब और नहीं खा सकता। क्या लेना पसंद करेंगे, चाय या कॉफ़ी? फिर से पूछ लीजिए। What would you like to have, tea और कॉफ़ी? दोनों में से क्या लेना पसंद करेंगे? चलिए, फॉर्मेलिटी के लिए आपने पूछा तो सही। मैं पहले नहाना चाहूँगा। I would like to have take bath first. मैं पहले नहाना चाहूँगा। चलो चाय और कॉफ़ी बनाने से फुर्सत। मैं पहले नहाना चाहूँगा। I would like to have take bath first. तारीफ़ की जाए, हो सकता है चाय आदमी भूल जाए। तो तुम बहुत शानदार लग रहे हो। You are look splendid, यानी स्प्लेंडिड किसी के बारे में बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बताने के लिए किया जाता है। You are look splendid, आप बहुत शानदार लग रहे हो, बहुत अच्छे लग रहे हो। तो हो सकता है इसी बहाने आपकी भी थोड़ी बहुत तारीफ़ सामने वाला कर दे। तुम भी बहुत ज़्यादा चमक रहे हो। You are also so radiant, यानी आप भी बहुत ज़्यादा चमक रहे हो। आपकी मुस्कान सबसे अच्छी है। You have the best smile, you have the best smile, आपकी मुस्कान सबसे अच्छी है। चलिए आगे बढ़िए। और परिवार में सब कैसे हैं? And how is the family, परिवार कैसा है या परिवार में सब कैसे हैं? And how is the family. मुझे आपसे बात करनी है। I wish to talk to you, I wish to talk to you, मुझे आपसे बात करनी है।
आप उस दिन क्यों नहीं आए? Why did not you come that day आप उस दिन क्यों नहीं आए? Why did not you come that day guys एक चीज़ आपसे और कहना चाहेंगे, इन वर्ड्स को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए अपनी डेली लाइफ में, प्रैक्टिकल इसका कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा इसका यूज़ कीजिए। ये सेंटेंस, ये वर्ड आपको राइट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, धीरे धीरे आप इसके यूज़ टू हो जाएंगे। और कोई भी सेंटेंस, कोई भी ट्रांसलेशन अगर आपको क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा। आप उस दिन क्यों नहीं आए? Why did not you come that day. एक ज़रूरी काम आ गया था। There is something important to do. कुछ ज़रूरी काम आ गया था या एक ज़रूरी काम आ गया है। There is something important, sorry, एक ज़रूरी काम आ गया है, प्रेजेंट का है। There is something important to do, कुछ ज़रूरी काम आ गया है। चलिए अब कब मुलाकात होगी? When do I see you again. अब कब मुलाकात होगी? मुलाकात तो होगी कि नहीं होगी पता नहीं। कुछ मैसेज दिया जा रहा है, उन्होंने आपको याद किया है। He has asked for you, उन्होंने आपको याद किया है। कोई अच्छी खबर सुनाओ। Let's have some good news. Guys sentence थोड़ा ऊपर नीचे हो गए हैं बट uh, अच्छे हैं रेगुलर लाइफ में यूज़ करने के लिए। कोई अच्छी खबर सुनाओ। Let's have some good news. आपका मैसेज अभी मिला। Your message has just been received, यानी अभी जस्ट आपका मैसेज मिला, जिसे हम कहते हैं तुरंत अभी आपका मैसेज मिला। जाते ही मुझे मैसेज करना। Message me immediately on your reaching, reaching यानी पहुंच करके, और मैसेज में यानी मैसेज कीजिएगा कि पहुंचते ही मैसेज कीजिएगा। Message me immediately on your reaching. उन्हें मेरा आ, मेरा प्रणाम कहना, उन्हें मेरा प्रणाम कहना या नमस्कार कहना। Give me regards to him, give me regards to him, मेरा उनसे नमस्ते या प्रणाम कहना। अगले संडे मिलो। मीट मी नेक्स्ट संडे। अगले संडे, रविवार आप बोल सकते हैं हिंदी में, आजकल तो संडे ही बोला जाता है। तो मीट मी नेक्स्ट संडे, अगले संडे में मिलो। मेरा फ़ोन बज रहा है। My phone is ringing. अब बज रहा है तो कोई ना कोई उठाएगा ही। कौन बोल रहा है? Hello, who is speaking. Hello, कौन बोल रहा है? तो हेलो, हु इज स्पीकिंग. मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है? Can you hear me, can you hear me. Guys एक चीज़ और, प्रोनाउंसिएशन uh, बहुत इंपॉर्टेंट होती है English स्पीकिंग के लिए, तो आप थोड़ा ध्यान से सुनते चलिएगा। Can you hear me, अब यहाँ पे हियर uh, ऐसे पूरा नहीं बोला जाता, hear. Can you hear me, रा वर्ड यहाँ पे आप अधकटा करके छोड़ दीजिए, दैट्स अ बेस्ट। वो आपका जो प्रोनाउंसिएशन निकल के आएगा बहुत ही अच्छा निकल के आएगा। आप ट्राई कीजिए एक बार, दो बार, चार बार। Can you hear me, रा वर्ड आप हल्का सा कट कीजिए। Can you hear me.
हाँ मैं आपको सुन सकता हूँ। Yes I can hear you. Yes I can hear you. खुलकर बोलो, यानी जिसे हम कह सकते हैं स्पीक फ्रैंकली, यानी ओपनली बोलो। लाइक कुछ लोग हेजिटेट होते हैं, ओपनली बात नहीं, इधर उधर घुमा के करते हैं, तो ऐसे सेंटेंस, ऐसे सेंस में बोला जाता है खुलकर बोलो, स्पीक फ्रैंकली। और इसी के साथ ही आपकी बातें ख़त्म हुई तो जिसके भी घर आप गए या जो भी आया तो उसके, उसने जो आपके साथ ट्रीट किया उसके लिए आप उसको थैंक्स कहिए, यानी आपके शिष्टाचार के लिए धन्यवाद। Thanks for your courtesy, thanks for your courtesy. और इसी के साथ thanks for watching this video. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, तब तक के लिए जय हिंद, bye bye, meet you in next video. Video अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और कमेंट में अपने वर्ड, अपने सेंटेंस ज़रूर मेंशन कीजिएगा। और अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।